करनाल की गोगडिपूर नहर में डूबे दोनों यूबकों के शवो को पुलिस ने बरामत कर लिया है आपको बता दे कि करनाल गोगडिपूर नहर में नहाने गए तीन यूबकों में से दो यूबकों की डूबने से मोथ हो गई थी वह एक को बचा लिया गया था गोता खोरो व ग्रामिनों के प्रियास से अंकुष नामक यूवक की घोगडिपूर हैड के समीप वर आजेश की मुनक हैड के समीप से डैड बोडी बरामत कर ली गई जिनको पोस्ट माटम के लिए करणाल के कलपना चावला मर्चरी हाउस में लाया गया जांचादिकारी ने जानकारी देते हुए बताया कि तीन यूवक गोगडिपूर के समीप नहर में नहाने के उदेशे से गए थे जिन में से दो यूवक की डूबने से मौत हो गई काफी मशकत के बाद डैड बोडी बरामत कर ली गई जिसका पोस्टमाटम करवा कर परिजनों को सोपा जाएगा यहां हम आपको बता दे कि गोगडिपूर नहर में नहाने गए तीन यूवक में से दो की मोत हो गई थी वही गरामीनों ने कहा कि इस तरह गाउं में दो यूवकों की मोत होने से शोक का महोल है उन्होंने बच्चों के अविवावकों से अहावान भी किया कि अपने बच्चों को इस तरह से नहाने नदियों में ना भेजी करनाल सा समाचार एक्सप्रेस के रिपोर्ट गोगडी पर आके इन्होंने बच्चे नारे थे इनको भी दिल करा महाँ पे इन नाने लगे रबजाई में नाए उसके बड़ी नेर में नाए और इनके साथ यह आदसा हुआ हम तो यह लोगों से अपील करते हैं कि नेर में बिल्कुल ना जाएं अपने बच्चों को रोकें और इस इतने बड़े आदस्य से जो हुआ है इसे नसीद लेगे आपने आपको काम्याब करें यह साधी शुदा था दो बच्चे इसके पास अठाई साल के एक यह तिन्नों गोगडीपूर के पास डूब गये थे नेर के अंदर तो एक यह जो राजिंत राजेस है वो बचाने के लिए गया था वो भी डूब गया था जिसमें थे एक बच गया था और एक दो डूब गये थे हैं दो जारे दो आमत है जो एक निकले आथा और एक जो बचाने के से परांद होगी थी अंकुस्की और आज मुनकेट के नियर से इसकी और आज इसकी डाड़ बोड़ी परांद हो गया जिन गफ उस्मार्टम कराज अपील करें के अपने बच्छों को नहां बेजा करें नहर पेनाने की सभी से बार बार का जा रहा है लिख्या भी इसके अंद को बचके गया था बचारें ऐसे ही लिटेश को बरे पाने के लिए बैल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइब शेयर और सब्सक्राइब करें हैं धन्यवारी A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgarana and Jyoti Garden, a JBD Banquets Enterprise.